Now let's talk about the next topic, that is the minimum support price, MSP. आपको पता है दोस्तों, हमारे किसान भाई जो थे वो किस पे बैठे थे? हड़ताल पे बैठे थे, ठीक है। अब किसान भाई जो थे वो स्ट्राइक पे बैठे थे, हड़ताल कर रहे थे दोस्तों, वो प्रदर्शन कर रहे थे, धरने में बैठे थे। क्यों बैठे थे आपको पता है? पहला जो उनका मेन मुद्दा था वो क्या था कि जो तीन फार्म्स लॉ पास किए गए थे Parliament के द्वारा, उनको वापस लिया जाए, ठीक है। तो सरकार ने वापस ले लिया। उसके बाद में हमारे किसान भाई कह रहे थे अभी लड़ाई आधी पूरी हुई है, लड़ाई बाकी है। मैं कहा अभी कौन सी बाकी है? तो कह रहे हैं जी अभी तो हम MSP को लीगलाइज करवाएंगे, है ना। MSP मतलब minimum support price, MSP, इसको लीगलाइज कराएंगे। लीगलाइज का मतलब क्या है कि Parliament के अंदर में एक कानून पास होना चाहिए और उस कानून के माध्यम से MSP पे जो है एक पूरी एक कानून बनना चाहिए Parliament के अंदर। अब आप कहोगे सर MSP पे कानून ये क्या है? MSP तो अभी भी है। सरकार क्या करती है? सरकार हर साल एक minimum support price अनाउंस करती है। MSP का मतलब यही है, minimum support price. मैं आपको एक बात बताता हूं, ठीक है, मैं आपको एक बात बताता हूं, मान के चलो MSP क्या है? MSP basically it's a price support scheme, ठीक है। ये क्या है दोस्तों आपका? प्राइस सपोर्ट स्कीम, जो सरकार किसके लिए अनाउंस करती है? सरकार किसानों को देती है। मान लो एक समय ऐसा है कि जैसे अभी मैं गेहूं की बात कर रहा हूं, इस बार अभी गेहूं रबी के फसल का टाइम चल रहा है, तो गेहूं का मान के चलो प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो जाए, बम्पर प्रोडक्शन हो जाए, तो किसी भी चीज का प्रोडक्शन अगर बहुत ज्यादा हो जाता है तो फिर उसका प्राइस क्या हो जाता है? क्योंकि अवेलेबिलिटी बढ़ गई मार्केट में, जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा। अब जैसे कई बार आपने देखा ना प्याज, तो प्याज मार्केट में कम हो जाती है तो प्राइस बढ़ जाता है, है ना। तो ऐसा होता है कि नहीं होता? तो ऐसे सोचो किसी चीज का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा अल्टीमेट, तो उसका प्राइस क्या हो जाएगा? मार्केट में गिर जाएगा। तो किसान तो मर गया बेचारा, क्योंकि उसकी इनपुट तो उतनी है भाई, बीज, खाद, पानी, ठीक है, इन सब का प्राइस तो घटा नहीं, वो तो बढ़ ही रहा था, और ऊपर से उसकी फसल का प्राइस क्या हो गया? गिर गया। किसकी वजह से? Because of the price volatility. तो आप याद रखना, मार्केट की इस वॉलेटिलिटी की वजह से किसान प्रभावित ना हो, इसी के लिए एक स्कीम बनाई है जिसका नाम है MSP, minimum support price, ठीक है। और ये minimum support price जो है लीगल बैकिंग के साथ नहीं है, मतलब ये सरकार की इच्छा पे है। वैसे सरकार कर रही है हमेशा, उन्नीस सौ सड़सठ के बाद हर साल सरकार इसको कर रही है, लेकिन इसके ऊपर में कानून नहीं है। कानून नहीं है मतलब क्या हुआ कि ये पॉलिटिकल will pay depend करता है। कल को कोई भी सरकार चाहे तो इसको बंद कर सकती है, because it's not covered under the act, ये किसी कानून के अंदर में कवर नहीं है। किसान यही कह रहे हैं कि भैया हमें कानून बना के दो, सरकार कह रही है यार कानून अभी तक भी तो नहीं था, अभी तक भी तो हर साल तुम्हें दे रहे थे, आगे भी देते रहेंगे। बट किसान कह रहे हैं नहीं भाई तुम्हारा भरोसा नहीं है, अब अब हमें कानून चाहिए, ठीक है। अब हम क्या चाहते हैं कि minimum support price पे कानून बने।
minimum support price क्या होता है? तो basically it's a price support system, ठीक है। ये क्या होता है दोस्तों, आपका प्राइस सपोर्ट स्कीम होती है, प्राइस सपोर्ट सिस्टम होता है। मार्केट के अंदर में जो प्रोडक्शन और जो आपका सप्लाई के बीच में जो गैप होता है उसकी वजह से जो प्राइस के अंदर वॉलेटिलिटी आती है। अगर प्रोडक्शन ज्यादा हुआ प्राइस कम हो जाएगा, ठीक है, और अगर प्रोडक्शन कम हुआ प्राइस अप हो जाएगा। प्राइस अप हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है किसानों की, तो उसमें तो अच्छी बात है। लेकिन सपोज अगर प्रोडक्शन हो गया ज्यादा, प्राइस हो गया कम, किसान बेचारे मर जाएंगे। तो ऐसी अवस्था में सरकार एक प्राइस बोल देती है, कब? शोइंग सीजन से पहले। जैसे अभी रबी की फसल उगा उगा चुके हैं हम, रबी की फसल हम उगा चुके हैं, ठीक है, नवंबर और अक्टूबर के अंदर में ना हमने गेहूं सरसों ये सब बो दिया है, ठीक है। तो जब ये सर जी समय होता है ना, जैसे रबी की फसल उगाने का, इससे जस्ट पहले <clears throat> इससे जस्ट पहले सरकार क्या करती है, हमारे पास 22 फसलें हैं, 22 फसल हैं, क्रॉप्स हैं, उनके ऊपर सरकार पहले ही MSP अनाउंस कर देती है कि भैया अब इस साल अगर आप गेहूं उगाने वाले हो तो गेहूं का दाम पर क्विंटल इतना होगा। लेट सपोज मैं एग्जांपल ले लेता हूं, एक हजार रुपए क्विंटल होगा, ठीक है, एक हजार रुपए क्या होगा दोस्तों, क्विंटल होगा। <clears throat> और <clears throat> जब कटाई होगी, जब गेहूं निकला जाएगा, ठीक है, मान लो हजार रुपए तो बेस प्राइस रहेगा। अब किसान को <coughs> इससे ज्यादा में बेचना है, हजार से कम में नहीं बेचना। आप सपोज करो मार्केट में आठ सौ रुपए का भाव है, तो ये कह रहे हैं कि आठ सौ में मत बेचो तुम, ठीक है, तुम आठ सौ में मत बेचो, तुम इसको कितने में बेचो, हमारे पास ले आओ, सरकार खरीदेगी तुम्हारा पैसा कितने में, हजार रुपए पर क्विंटल के अंदर। आप मेरी बात समझे? तो ऑटोमेटिकली सरकार ने बेस प्राइस डिसाइड कर दिया कि गेहूं अब मार्केट में बिकेगा तो हजार रुपए में बिकेगा, कम से कम हजार रुपए क्विंटल। तो इसीलिए प्राइस डिस्कवरी हजार रुपए से ज्यादा की होगी, हजार से कम कोई मतलब मार्केट में, क्योंकि सरकार ने प्राइस निर्धारित कर दिया, हजार से कम कोई बेचेगा ही नहीं, क्योंकि हजार में तो सरकार ही ले रही है। तो प्राइस इससे ज्यादा होता है तो अच्छी बात है। लेकिन ये जो सारा जो सिस्टम था दोस्तों, ये कानूनी नहीं था अभी। क्यों? क्योंकि कान-, बीज, जो सरकार थी इसने इस पे कोई कानून नहीं बना रखा, ये पॉलिटिकल विल्स पे था, पॉलिटिकल उस पे था, will and fancies के ऊपर। तो मतलब कल कोई भी सरकार इसको बंद कर सकती थी। हालांकि कोई सरकार ऐसा करेगी नहीं, क्योंकि किसान भारत के अंदर में जो किसान सेगमेंट है वो बहुत बड़ी संख्या में है, और कोई सरकार इसको बंद कर देती है उसका मतलब वो किसानों को नाराज कर रही है, और ना, किसानों को नाराज करना मतलब अगली साल आपकी सरकार नहीं आएगी। अब देख लो, सरकार ने तीन कानून ही पास किए थे, सरकार से नाराज हो गए थे किसान, सरकार नहीं चाह रही थी किसान नाराज हो, और इसीलिए सरकार ने अपना डिसीजन क्या कर लिया वापस। नहीं तो क्या होता आपको पता है, नहीं तो सरकार अगली बार नहीं आती। तो ये बहुत बड़ा, तो सरकार कभी नहीं करेगी कि MSP को वापस ले ले, बट फिर भी किसान चाहते हैं कि हमें गारंटी मिल जाए। तो this is all about. तो अभी जो बीजेपी एमपी हैं वरुण गांधी, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया है, उन्होंने Parliament के अंदर में एक बिल रखा है, Parliament में एक बिल प्रस्तावित रख किया था कि भैया एक लाख करोड़ से वो एक मतलब एक, एक लाख करोड़ रुपए से एक कॉर्पस बनाना चाहते थे, जिसके माध्यम से वो गारंटी दे सके, लीगलाइज कर सके, ठीक है, किसको, minimum support price को। minimum support price को वो एक कानून के तहत लाना चाहते थे, उसके लिए उन्होंने Parliament में एक बिल पास किया था, बिल रखा।
कि ये MSP पे बिल है और अगर ये पास हो जाता है तो MSP लीगल हो जाएगा, MSP पे कानून बन जाएगा, फिर दिक्कत नहीं रहेगी। तो उसी के बारे में हम पढ़ेंगे, MSP के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, वो सारी चीज हम देखेंगे। So this is the minimum support price, GS paper 3 से रिलेटेड है, issue related to the direct and indirect farm subsidies and minimum support price. And मैं जीएस पेपर 2 से भी कह सकता हूं, गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड आपका रहेगा। गाइज एक बार फिर कहूंगा कि यार प्लीज वीडियो लाइक कर दो, शेयर कर दो यार, ठीक है, प्लीज। जिन्होंने कर दिया भाई बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया प्लीज वीडियो लाइक कर दें। सवाल देखिएगा, the minimum support price is, minimum support price क्या है? So the price at which farmer sell their crops to the food businesses company. कह रहा कि वो मूल्य है जिसके ऊपर किसान जो है अपना जो फसल है वो किसको बेचते हैं दोस्तों, फूड बिजनेस कंपनीज को बेचते हैं, ठीक है। दूसरा कह रहा है the price at which the people of people of place people of the price at which the people of the place can buy the crops from the farmer, ठीक है। जैसे भाई कह रहा है कि किसानों से जो लोग खरीदेंगे वो दाम है। दूसरा तीसरा the price at which the government buys the grain from the farmer. तीसरा कह रहा है कि ये वो मूल्य है जिसपे सरकार जो है वो किसानों से उनका जो प्रोड्यूस है वो खरीदती है। And the price at which the the crops can be exported, और ये वो मूल्य है जिस पर प्राइस को एक्सपोर्ट किया जा सकता है। इसका बताना, इसका तो सभी बता ही दोगे यार, ठीक है। C is the correct answer. ये वो मूल्य है जिसके ऊपर सरकार आपका जो अनाज है वो खरीदती है। सो इसका जवाब क्या होगा? C is the correct answer, ठीक है। सही जवाब क्या होगा दोस्तों इसका? सी, ठीक है। C is the correct answer. The price at which the government buys your grain from the farmer. चलो पहले पढ़ लेते हैं। तो अभी बीजेपी एमपी जो है वरुण गांधी जो है उन्होंने एक Private Member Bill रखा है, प्राइवेट बिल रखा है दोस्तों minimum support price के लिए, है ना, Parliament के अंदर में। Farmers right to guarantee minimum support price realisation of agri produce bill 2021, इस बिल का नाम है। और ये Private Member Bill है। और Private Member Bill पता है क्या होता है दोस्तों? देखो संसद में ना दो प्रकार के लोग होते हैं, दो प्रकार के, सारे लोग संसद में चुन के गए हैं तो सबको हम क्या बोलते हैं, एमपी, मेंबर ऑफ Parliament. अब इन एमपी में से कुछ मंत्री बन जाते हैं, मिनिस्टर बन जाते हैं, सरकार चलाते हैं, और कुछ क्या होते हैं, नॉन मिनिस्टर होते हैं, भाई वो मंत्री नहीं होते। तो ऐसा कोई भी बिल जो मिनिस्टर ने रखा है, ठीक है, उसको बोलते हैं पब्लिक बिल। और ऐसा कोई भी बिल जो नॉन मिनिस्टर ने रखा है, जो मंत्री नहीं है उसने रखा है, उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको हम बोलते हैं Private Member Bill, private bill. So private bill क्या होता है? एक ऐसा एमपी, मेंबर ऑफ Parliament जो मिनिस्टर ना हो, उसने अगर कोई बिल रखा है संसद में तो उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको हम बोलते हैं Private Member Bill. चांस कम ही होते हैं कि Private Member Bill कभी पास हो, ये पास कभी होता नहीं, इसके चांसेस बहुत कम होते हैं। तो बीजेपी एमपी जो है वरुण गांधी साहब, उन्होंने एक Private Member Bill जो है, प्राइवेट बिल रखा है minimum support price के लिए, जिसका नाम ये रहा दोस्तों, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे एक Legal Guarantee मिलेगी दोस्तों, ठीक है, MSP की। अगर ये बिल पास हो जाता है तो इससे Legal Guarantee मिलेगी दोस्तों किसानों को कि आपको MSP जो है वो लीगली दिया जाएगा, कानून के तहत दिया जाएगा। इसके लिए आउटले जो है, टोटल खर्चा जो है वो एक लाख करोड़ रुपए रखा गया है, ठीक है, एक फाइनेंशियल ईयर का। It provides, it aims to provide legal guarantee. अब इससे क्या होगा, Legal Guarantee मिल जाएगी आपको। MSP जो किसान है minimum support price की, उनको Legal Guarantee दे दोगे। जो बाईस अलग-अलग क्रॉप्स है मेरे पास, जो बाईस अलग-अलग फसलें हैं दोस्तों, उनके ऊपर सरकार किसानों को क्या दे पाएगी, MSP की Legal Guarantee दे पाएगी with a profit margin of fifty percent. मतलब कम से कम ये MSP तय होगा ना, वो इतना तय होगा, मान लो किसान की लागत है एक क्विंटल पे पांच सौ रुपए, तो कम से कम उनको प्रॉफिट मार्जिन फिफ्टी परसेंट का होना चाहिए इसके ऊपर, ठीक है, ऐसा ये बोल रहा है। तो ये कह रहा है कि बाईस क्रॉप्स के ऊपर में फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट मार्जिन के हिसाब से, ठीक है, आप ये बात तो समझे या नहीं समझे, ये इसका उद्देश्य है, ये करने का प्रयास ये किया। It aims to provide legal guarantee, legal guarantee मिलेगी minimum support price के ऊपर फॉर बाईस क्रॉप्स, बाईस फसलों के लिए, ठीक है। That should be set a profit margin of fifty percent over the comprehensive cost of production, ठीक है sir. Any farmer realising a price less than the above declared MSP. अब मान लो किसी, ये बाईस फसलें हैं, किसान ने पैदा कर ली, फसल बेचने गया और फसल का जो प्राइस है इस MSP से कम लग रहा है। मैंने क्या बोला था, हजार रुपए क्विंटल है, सरकार ने डिसाइड किया था गेहूं बिकेगा, लेकिन उसको सिर्फ आठ सौ रुपए क्विंटल के मिल रहे हैं, ठीक है, MSP डिक्लेयर से कम मिल रहा है। Is to be entitled the compensation. तो वो कह रही, सरकार कह रही है कि कोई नहीं, तुम इधर इसको आठ सौ रुपए में बेच दो, इसकी रसीद सरकार को दिखाओ, दो सौ रुपए है सरकार तुम्हारे खाते में ट्रांसफर कर देगी विद इन द टू डेज। ये भी अच्छी बात है भाई, ये भी अच्छी बात है भाई। क्या अच्छी बात है सर कि हजार रुपए क्विंटल सरकार ने MSP डिसाइड किया था, लेकिन मार्केट में सिर्फ आठ सौ रुपए पर क्विंटल मिल रहा था। कितना मिल रहा था? आठ सौ रुपए पर क्विंटल, दो सौ रुपए की कमी आ रही थी। सरकार कह रही तुम आठ सौ में बेच दो, दो सौ रुपए उसकी रसीद हमें दिखाओ लाके, और दो सौ रुपए हम तुम्हें अकाउंट में देंगे, ट्रांसफर कर देंगे विद इन टू डेज। ये इस बिल का उद्देश्य था। So any farmer realising a price less than, realising का मतलब उसको मिल रहा हो, मार्केट में जब वो बेचने गया उसको MSP से कम प्राइस मिल रहा है, तो उसको क्या करना है, तो सरकार उसको एक कंपनसेशन देगी जितना डिफरेंस बचेगा। जैसे आठ सौ में बिक रहा था और उसका हजार रुपए सरकार ने फिक्स किया हुआ है, तो दो सौ रुपए सरकार क्या देगी आपको दोस्तों, दो सौ रुपए आपको कंपनसेशन देगी, और ये दो दिन के अंदर आपके अकाउंट में आ जाएगा। बहुत अच्छी बात है ना, है ना भाई। क्या होगा, दो दिन के अंदर में आपका अकाउंट में आ जाएगा। Are you getting my point और नॉट? तो कह रहा है कि कोई भी किसान जो उपरोक्त घोषित MSP से कम कीमत वसूल करता है, मिलती है उसको, वह वसूल किए गए मूल्य और गारंटीकृत MSP के बीच का अंतर के बराबर मुआवजे का हकदार होगा, ऐसा बोला गया है।
It is uh, it, it also proposed that payment should be made directly into the account of the farmer. बीच में कोई बिचौला नहीं, सीधा सीधा ट्रांजैक्शन किसको होगी, दो दिन के अंदर किसको हो जाएगी भाई, उस व्यक्ति को मिल जाएंगे वो पैसे, ठीक है, फार्मर को मिल जाएंगे। अच्छा, इसकी जरूरत क्या है दोस्तों, इसकी जरूरत क्या है? देखो, अगर ऐसा हो गया तो अच्छी बात है ना, Legal Guarantee मिल जाए, दो दिन में पैसा अकाउंट में आ जाए। तो भारत के अंदर में तिरानवे मिलियन, ठीक है, तिरानवे मिलियन, एक मिलियन में दस लाख होते हैं, यानी कि नौ सौ तीस लाख परिवार हैं गांव के अंदर रूरल एरियाज में, जिनको इससे क्या होगा, फायदा होगा। तो बहुत अच्छी बात है सर ये, अगर ऐसा हो जाता है, नौ सौ तीस मिलियन एग्रीकल्चरल हाउस होल्ड है दोस्तों, जिनसे इसको क्या मिलेगा, फायदा मिलेगा। हमारी पूरी रूरल इकोनॉमी जो है ना वो बूस्ट हो जाएगी, और रूरल इकोनॉमी अगर ऊपर उठेगी दोस्तों तो देश पूरा ग्रो करेगा, है ना, क्योंकि साठ परसेंट से ज़्यादा लोग तो गाँव में ही रहते हैं ना, और वो खेती करते हैं। अगर उनके पास पैसा बढ़ेगा तो वो खर्चा करेंगे, उनकी डिमांड बढ़ेगी, वो मार्केट में जो है डिमांड जनरेट करेंगे, है ना। अब गांव के किसान के पास पैसा आ गया, वो टीवी खरीदेगा, फ्रिज खरीदेगा, फिर गाड़ी खरीदेगा, है ना। तो इससे क्या होगी, पूरी इकोनॉमी में डिमांड जनरेट होगी और पूरी इकोनॉमी चल पड़ेगी, है ना। तो ये इसकी क्या है दोस्तों जरूरत। आपको मेरी बात समझ में आई कि नहीं? तो वरुण गांधी साहब ने एक Private Member Bill रखा है ताकि MSP गारंटी से दिया जा सके। बाईस फसलों के ऊपर में प्रॉफिट मार्जिन रहेगा पचास परसेंट, ये उन्होंने सोचा था। इसके लिए एक लाख करोड़ रुपए का कॉर्पस उसने सोचा था। इसके तहत में क्या होगा, अगर किसी भी किसान को MSP से कम प्राइस मिलता है तो उसको वो कंपनसेशन सरकार की तरफ से विद इन टू डेज उसके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। बहुत बढ़िया सर। minimum support price क्या होता है? तो ये एक वो रेट होता है जो गवर्नमेंट डिसाइड करती है, कहती है कि भाई इस प्राइस पे तो हम किसान आपसे आपकी फसल खरीद लेंगे, इससे कम में मत बेचना, ठीक है। ये प्राइस सपोर्ट सिस्टम होता है सरकार की तरफ से। Reason behind the idea of MSP क्या है? To counter price volatility. ये MSP क्यों डिक्लेयर किया गया था? मैंने बताया था भाई, मार्केट के अंदर में क्या होता है, मार्केट तो डिमांड सप्लाई का खेल है, मार्केट तो डिमांड सप्लाई पे चलती है। तो डिमांड सप्लाई की वजह से क्या होता है, कई बार प्राइस गिर जाता है, तो किसान को गिरे हुए प्राइस पे बेचने की जरूरत नहीं है, किसान को वेट करना है और किसान को सिर्फ किस पे बेच देना है, MSP. सरकार कह रही है कि हम आएंगे और आपसे खरीद लेंगे। तो ये जो प्राइस के अंदर में वॉलेटिलिटी रहती है उसके रिस्क को खत्म करने के लिए दोस्तों सरकार MSP के साथ में आगे आती है। So to counter risk behind the idea of MSP to counter the price volatility of the agricultural commodity due to the factor like variation in their supply, lack of market integration and informed asymmetry. सरकार जानती है कि हमारी मार्केट के अंदर में बहुत सारी कमियां हैं जिनकी वजह से हो सकता है कि किसान को उस प्रोड्यूस का एक्चुअल मूल्य ना मिल पाए, तो सरकार कहती है कि भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर तुम्हें इससे कम प्राइस मिलता है तो इतने रुपए में तो हम आपसे खरीद लेंगे, ऐसा सरकार कह रही है। Who decide the MSP? क्या कौन डिसाइड करता है MSP? तो इसके लिए कमीशन होता है जिसको हम बोलते हैं agricultural cost and price commission, ठीक है। क्या होता है दोस्तों? Commission for agricultural cost and price, CACP बोलते हैं। ये रिकमेंड करता है, लेकिन नाम देख लेना इसमें क्या लिखा है, रिकमेंड। रिकमेंड की मतलब क्या है कि सिर्फ सिफारिश करता है, मानना या ना मानना वो सरकार के हाथ में है, cabinet committee on economic affair के हाथ में है, वो मानने तो ठीक है, ये सिर्फ क्या दे सकती है, सलाह दे सकती है, रिकमेंड करती है।
सीएसीपी जो है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये भी एक कानून के द्वारा, इस बॉडी को भी हमने कानून से नहीं बनाया, इसको भी हमने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से बनाया। मतलब संसद में कोई कानून नहीं है जिसके आधार पे आप कह दो कि commission for agricultural cost and price है, नहीं, ये भी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, तो सरकार चाहे जब इसको क्या कर सकती है, डिसॉल्व कर सकती है। तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये स्वयं एक संसद के अधिनियम के माध्यम से स्थापित कोई वैधानिक निकाय नहीं है। इसकी स्थापना हमने की थी 1965 में, लेकिन ये जो काम करना इसने शुरू किया था कब दोस्तों, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद ही 1966-67, क्योंकि वास्तविकता में हमें जरूरत तभी पड़ी थी, ठीक है, ये MSP डिक्लेयर करने की। It is an attach office. तो सर ये अभी काम कैसे करता है, तो एक अटैच ऑफिस के रूप में काम करता है ministry of agriculture and farmer, farmer welfare के रूप में, ठीक है। तो यह कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के अधीन एक संलग्न कार्यालय के रूप में काम करता है। किसकी बात कर रहा हूं मैं दोस्तों, I am talking about the what, किसकी बात कर रहा हूं मैं, सीएसीपी की बात कर रहा हूं। इट कैन रिकमेंड MSP, ये MSP रिकमेंड करता है, बट डिसीजन जो है कि MSP कितना रखना है कितना नहीं रखना वो सरकार के हाथ में है। ये सिर्फ सलाह दे सकता है, मानना या ना मानना किसका काम है दोस्तों, सरकार का काम है, ठीक है। मीनू शेख गुड मॉर्निंग यार, तो मानना ना मानना सरकार का काम है, ठीक है। Challenges with the legalisation of the MSP, ये कह रहा है सर MSP को अगर हम लीगलाइज कर दे तो चैलेंज क्या है। तो पहली बात तो क्या है ना, पता है, करप्शन बहुत हो जाएगा भाई, ठीक है। पहली बात क्या है दोस्तों, करप्शन बहुत हो जाएगा। हु डिसाइड द मिनिमम, ये हमने पढ़ लिया, minimum support price हमने पढ़ लिया। पहला कह रहा है दस दोस्तों, huge scope of corruption and leakage of wheat and rice from the godowns. अगर हम लीगलाइज कर भी देना कि इतने पे मिल ही जाएगा, तो सरकार कह रही है कि भाई करप्शन के बहुत स्कोप है, ठीक है, गोडाउन से ना गेहूं और चावल गायब होने लग जाएंगे। दूसरा, सीरियल्स और पल्सेस, देखो गेहूं चावल को तो आप पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो पीडीएस राशन वाली शॉप है उससे बेच सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट कुछ ऐसी चीजें होती हैं जैसे ये हो गया नाइगर सीड्स, उसके बाद में सीसम्स, उसके बाद में सैफ्लावर्स, इनको आपने यार पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से सेल नहीं कर सकते, ठीक है। गेहूं चावल तो ठीक है सस्ती चीज है, बट ये महंगी चीज है, इनको आप पीडीएस से, से नहीं बेच सकते। उसके अलावा सरकार सोचो सबका ही, सारे किसानों का जो है प्रोड्यूस अगर सरकार खरीदने लग जाए तो एक तो सरकार को बहुत ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, कॉस्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, साथ ही में उस इतने प्रोड्यूस को रखने के लिए सरकार को गोडाउन बनाने पड़ेंगे, तो वो बहुत ज्यादा खर्चा हो जाएगा। सरकार के लिए जो प्रोक्योरमेंट कॉस्ट है उसको खरीद के रखने की, ठीक है, वो लागत बहुत ज्यादा हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। लागत ज्यादा हो जाएगी तो इससे क्या होगा, जो प्रोड्यूस का जो प्राइस है, उसका जो मूल्य है फूड ग्रेन का, अनाज का, ग्रेन का, वो बढ़ जाएगा, और वो बढ़ जाएगा तो अल्टीमेटली फिर कौन प्रभावित होगा, इससे इन्फ्लेशन बढ़ेगी, और इन्फ्लेशन बढ़ने से अल्टीमेटली किसान ही प्रभावित हो जाएगा। तो अगर सारे उसको सरकार ही खरीद ले तो इससे क्या होगा, मार्केट में महंगाई आ जाएगी, इन्फ्लेशन आ जाएगा, और उससे अल्टीमेटली हमारा जो पुअर आदमी है, गरीब, किसान ही गरीब होता है, वो क्या होगा दोस्तों, इससे प्रभावित होगा। It would lead to a huge burden on exchequer. और देखो इतना सारा अगर सरकार जो है मतलब वो खरीदेगी किस जो है अनाज, तो सरकार को इसके लिए पैसा भी बहुत सारा चाहिए, ठीक है। तो ये जो सरकार का एक्सचेकर है उस पर बहुत बड़ा खर्चा हो जाएगा, और सरकार फिर बाकी की जो स्कीम है, सरकार और भी बहुत अच्छी अच्छी स्कीम चला रही है ना, तो सरकार वो कहां से चलाएगी, वो नहीं चला पाएगी। तो ये सारी दिक्कतें हैं जिनकी वजह से सरकार कह रही है कि हम इसको लीगलाइज नहीं कर सकते। अब दोस्तों कुछ रिलेटेड सर्च की बात है। रिलेटेड सर्च में आपको पढ़ना है दोस्तों, एक टर्म है agro forestry. Sir what is this agro forestry, ये क्या होती है आपको देखना है। एसेंशियल कमोडिटी एक्ट क्या है ये आपको देखना है, ठीक है। स्टेट्यूटरी मिनिमम प्राइस और एसएमपी क्या होता है इसके बारे में हमें देखना है। ऑनगोइंग फार्मर प्रोटेस्ट, खैर वो तो खत्म हो गई है, बंद हो गई है, ठीक है। सो अब ये तो मतलब हटा ही दो आप, ठीक है, there is no farmer protest, है ना, इसको तो आप खत्म कर दो। एंड ये what is this fair and remunerative price fixation, ठीक है, एफआरपी। एफआरपी किसके लिए करते हैं हम दोस्तों? गन्ने के लिए, शुगर केन, ठीक है। जैसे हमारे पास ये है ना, तो ऐसे ही शुगर केन के लिए हम एफआरपी। MSP करते हैं किसके लिए दोस्तों? 22 क्रॉप्स के लिए। ऐसे ही गन्ने के लिए हम क्या लेके आते हैं? एफआरपी। एसेंशियल कमोडिटी क्या होती है दोस्तों, ठीक है, जिनको सरकार क्या करती है, सरकार समय समय पे एसेंशियल कमोडिटी डिक्लेयर करती है ताकि उनका प्राइस जो है उनको स्टेबल रखा जा सके। तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट, ठीक है, उसके अलावा स्टेट्यूटरी मिनिमम प्राइस और एसएमपी और fair and remunerative price fixation. So ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। Are you getting my point और नॉट? यार महाराज एक बार लाइक कर दो वीडियो को। आज तो मुझे लग रहा है 600 भी ना पहुंचे हम, है ना, 800 तो मेरी मतलब बहुत दूर की बात है, मुझे लग रहा है हम 600 भी ना पहुंचेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं। प्रीलिम्स की बात करते हैं तो अबाउट MSP, MSP क्या है, ठीक है, minimum support price क्या है, हु फिक्स द प्राइस, इसको कौन फिक्स करता है, who recommend the price to the government, तो बता दिया सीएसीपी, है ना, commission for agricultural cost and price. CACP क्या है, एक अटैच बॉडी है, ये कानून से नहीं बनी, इट्स एन अटैच बॉडी जो किसके अंडर में काम करती है, ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर में अटैच ऑफिस के रूप में काम करती है। MSP क्या होता है, मैंने बताया MSP 22 फसलों के लिए आता है, जबकि एफआरपी गन्ने के लिए अनाउंस किया जाता है, ठीक है। सो MSP वर्सेस एफआरपी, तो प्रीलिम्स के लिए आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं ऐसे। मैंने एक सवाल आपसे पूछा भी था, ठीक है, और उस सवाल का जवाब क्या था दोस्तों, C is the correct answer, ठीक है। MSP क्या होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है दोस्तों, ये वो कीमत होती है जिस पर सरकार किसानों के अनाज को खरीद लेती है। मेन स्पेसिफिक मैंने क्वेश्चन दिया है, MSP is fixed on the recommendation of Commission for Agricultural Cost and Price. Discuss the factor contribute to fix the MSP. ठीक है, तो बेसिकली इसमें फॉर्मूला बताना है जिससे MSP को डिसाइड किया जाता है, फिक्स किया जाता है, ठीक है। मुझे लगता है मेरा Current Affairs से संन्यास लेने का समय आ गया है।
The MSP, MSP का मतलब क्या है? Minimum support price is fixed on the recommendation of CACP। ये कह रहा है कि जो MSP है ना, वो एग्री, जो अपना agricultural commission for agricultural cost and price है ना, इसकी सिफारिश के ऊपर फिक्स किया जाता है। डिस्कस द फैक्टर, वो अलग-अलग फैक्टर आपको बताने हैं जिसके माध्यम से हम MSP फिक्स करते हैं। बहुत आसान सवाल है, ठीक है। MSP जो है ये कह रहा है कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश पर तय किया जाता है। MSP तय करने में जो योगदान करने वाले कारक हैं उनके बारे में चर्चा करनी है। वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जिनकी वजह से हम MSP डिसाइड करते हैं। So this is the mains question, ये हमें लिखना है दोस्तों। एंड मैं बता दूं आपको, इसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल फॉलो कर लो, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा किस दिन इसकी क्लास करेंगे। क्लास हम कहां पर करेंगे दोस्तों, will do this class on Unacademy app. Unacademy app के ऊपर हम इस क्लास को करेंगे, ठीक है। So will do this class on Unacademy app. Telegram channel यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, चैट बॉक्स में टेलीग्राम चैनल आपको दिख रहा है, एक बार जाइए और उसको देखिए, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।